राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्राध्यों की संस्थान द्वराप्रस्तु थे धनी कारेक्रमों की शंखला क्या है हमारी चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर भूगोल शिक्षन के कारेक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तुत है उच्चतर माध्धमिक कक्षा के चात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारेक्रम NCERT द्वरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भारत लोग और अर्थ विवस्था में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्षक है जल संसाधनों का संरक्षन जल की कमी, स्थानिक और रित्वत असमानता, बढ़ती मांग और तेजी से फैलते प्रदूशन की द्रिष्टी से जल संसाधन का संरक्षन आवश्यक हो गया है इस दिशा में पहला कदम, वर्षा जल संग्रहन और इसके अपवाह को रोकना है दूसरा कदम है, छोटे बड़े सभी नदी जल संभरों के जल संसाधनों का वैज्यानिक प्रबंधन तीसरा कदम है, जल को अप्रदूशित रखना वर्षा जल संग्रहन यह भौम जल के पुनर भरण को बढ़ाने की तक्नीक है इस तक्नीक में स्थानिय रूप से वर्षा जल को एकत्र करके भूमी जल भंडारों में संग्रहीत करना शामिल है जिससे इस्थानिय घरेलू मांग को पूरा किया जा सके वर्षा जल संग्रहन के उद्देश्य यह है पहला जल के निरंतर जल मांग को पूरा करना दूसरा नालियों को रोकने वाले सतही जल प्रवाह को कम करना तीसरा सडकों पर जल फैलाव को रोकना चौथा भौम जल में व्रिद्ध करना तथा जल स्तर को उचा उठाना पाँचवा भौम जल प्रदूशन को रोकना छटा भौम जल की गुणवत्ता को सुधारना सात्वा म्रदा अपर्दन को कम करना आठवा ग्रेश मृत्तू और सूखे के समय जल की घरेलू आविशत्ताओं को पूरा करने में सहायता करना भौम जल के भंडारों के पुनर भरण की कम लागत वाली अनेक तकनीक अब उपलब्ध हैं इन में से छट के वर्षा जल का संग्रहन, खुदे हुए कुणों का पुनह भरण, हैंड पंपों का पुनर भरण, रिसाब गड़ों का निर्मान खेतों के चारों ओर, खाईयां और छोटी-छोटी सरिताओं पर बंधिकाएं और रोकबांध बनाना विशेश उलेखनी नहीं हैं ये तकनीकी देश के लिए नई विवस्था नहीं हैं, प्राचीन काल से ही भारत में वर्षा जल संग्रहन की परमपरा रही है जल संग्रहन के उन्नत तरीकों के प्रमान भी मिलते हैं नहरों, तालाबों, तटबंधों और कुओं के रूप में जल संग्रहन होता था पर्वतीव एवं पहाडी क्षेत्रों में छतों के वर्षा जल और जर्णों के जल को बांस की नलियों द्वारा दूर दूर तक ले जाया जाता था शुष्क और अर्ध शुष्क क्षेत्रों में भौम जल के भंडारों के उपयोग के लिए कुमें और बावणियां बनाई जाती थी राजिस्थान में छत के वर्षा जल को क्रित्रिम रूप से विक्सित कुमों में जमा कर दिया जाता था जल सन्रक्षन के लिए सारे देश में तालाबों का निर्मान एक लोकप्री उपाय था इन सन्रचनाओं के नवी करण और आधुनिकी करण से न केवल जल भंडारण की सुविधा होगी अपितु विभिन उद्देश्यों के लिए जल के उपयोग की क्षमता में भी व्रिद्धी होगी जल संभर विकास जल संभर एक ऐसा क्षेत्र है जिसका जल एक बिंदु की ओर प्रभाहित होता है जो इसे म्रदा और जल संदक्षन की आदर्ष नियोजन इकाई बना देता है इसमें एक या अनेक गाउं क्रिशी योग्य और क्रिशिक अयोग्य भूमी और विभिन वर्गों की जोते और किसान शामिल हो सकते हैं जल संभर विदी से क्रिशी और क्रिशी से संबंधित क्रिया कलापों जैसे उद्यान क्रिशी, वानिकी और वन वर्धन का समगर रूप में विकास किया जा सकता है भारत में जल संभर विकास कारिक्रम, क्रिशी ग्रामीड विकास तथा पर्यावरण और वन मंत्राले द्वारा किया जाता है जल संभर विधी, जल संद्रक्षन का एक महत्व पूर्ण उपाय है इससे हीन संसाधन वाले क्षेत्रों में क्रिशी का उत्पादन बढ़ाया जा सकता है वर्षा पोशित क्षेत्रों तथा संसाधनों की कमी वाले क्षेत्रों में परितंत्रीय हरास को रोका जा सकता है साथ ही साथ इससे लोगों का जीवन स्तर्भी उचा उठता है जल संभर प्रबंधन का महत्व हर्याणा के सुखो माजरी गाउं के अनुभाव से समझा जा सकता है जल संसाधन की समस्या जल संसाधनों की समस्याईं विविद प्रकार की हैं ये उपलब्ध, उपयोग, गुणवत्ता और प्रबंध से संबंधित हैं यदि उपयोग का वर्तमान प्रतिरूप और गती जारी रहती है तो भारत को उपयोग्त गुणवत्ता वाले जल की अपनी भविश्य की आविशक्ताईं पूरी करने में संकट पूर अभाव का सामना करना पड़ेगा उपलब्धता की समस्याएं प्रिष्ठीय जल की कुल अनुमानित उपलब्ध मात्रा अठारा सो उनहत्तर अगमी है इसमें से केवल छे सो नब्बे अगमी ही उपयोग के लिए उपलब्ध है यदि इसमें भौम जल की चार सो पचास अगमी मात्रा जोड़ दी जाए तो कुल योग ग्यारा सो चालिस अगमी हो जाता है जो उपयोग के लिए उपलब्ध है एक परमपरागत अनुमान के अनुसार भारत में सन बीस सो पचीस में दस सो पचास अगमी जल की आविशकता होगी इस प्रकार कुल मिलाकर देश में जल की कोई कमी नहीं होगी लेकिन हम इस तथी की उपयक्षा भी नहीं कर सकते कि भारत में जल की प्रतिविक्ती उपलब्धता घट गई है 1951 में ये 5514 घन मीटर थी जो 2001 में 1829 घन मीटर रह गई कुछ प्रदेशों में जल संसाधनों का बाहुल्य है तथा कुछ में कमी है पूरे वर्ष नमी की कमी वाले प्रदेशों में राजिस्थान, पंजाब और हरियाना के मैदानों के पश्चमी और दक्षडी पश्चमी भाग, पश्चमी गुजरात तथा पश्चमी घाट के पवन विमुख ढाल हैं इसी प्रकार रितुवत भिन्नताएं भी जल की आपूर्ति की समस्याईं पैदा करती हैं इसके परिणाम स्वरूप वर्ष के अधिकांश भाग में जल की कमी अनभव की जाती है इसके साथी वार्षिक और रितुवत वर्षा में अत्यदिक परिवर्तन शीलता है इसी कारण से संभावित जलसन साधनों का विवेक पूर्ण, उप्योग, सनरक्षन और प्रबंधन आवश्यक हो गया है इस प्रकार राष्ट्री स्तर पर मांग और आपूर्ति में संतुलन होने के बावजूद देश में प्रादेशिक और रितुवत उपलब्धता अनकूल नहीं है जलसन साधनों का संरक्षन अभी आप सुन रहे थी ये वारता वाची का थी नीतु तेवारी विशे संयोजक प्रोफेसर रामजन्म शर्मा विशे संपादन आरपी मिश्र आलेक एसके शर्मा नर्मान संचालन प्रभुदयाल खट्टर ध्वन्यंकन सतीश लाडे और दीपक पांडे नर्मान सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्मान इवं प्रसुती वंदना अरिमर्दन करें लाडे थावपक पांडे और दीपक पांडे लाडे विंदना आरिम प्रसुती वन्यंकन अर्मा चत्रुदयाल चत्रुदयाल चत्रुदयादे व्यादित वहनेत अर्मान सहयोग प्रक्ष्यन